हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज की वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसे useful kitchen tips लेकर आई हूँ जिससे आपके घर और किचन का काम काफ़ी हद तक आसान हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि उनको भी इसका पूरा लाभ मिले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरा पहला टिप शुरू होता है इस छोटे से रुमाल से। तो एक कॉटन का रुमाल ले लें जो पतले कपड़े का हो और इसे खोल लेंगे। फिर हम लेंगे चाय पत्ती और दो छोटा चम्मच चाय पत्ती हम रुमाल के सेंटर में इस तरीके से डाल देंगे। यहाँ पर आप किसी भी ब्रांड का चाय पत्ती ले सकती हैं। तो ये हमने दो चम्मच डाल दिया है। अब चाय पत्ती है तो छोटी इलायची की तो ज़रूरत पड़ेगी ही, क्योंकि इलायची के बगैर चाय पत्ती कहाँ काम करती है, मज़ा ही नहीं आता पीने में। तो हम लेंगे दो छोटी इलायची या फिर तीन भी ले सकते हैं। अब इलायची को हमें तोड़ लेना है, तो बस इसके दाने को हमें निकाल कर बाहर इस तरीके से चाय पत्ती में डाल देना है। आप चाहे तो इसे पीस भी सकती हैं, मगर ऐसे भी डालेंगी तो भी ठीक रहेगा। अब यहाँ पर मैंने इलायची को तोड़ दिया है। अब हम इसकी पोटली बना लेंगे। तो इस तरीके से हम इसको बांध लेंगे। तो आप चाहे तो धागे से इसे बांधें या फिर रबड़ बैंड लगा दें या फिर आप सबसे इजी तरीका भी ट्राई कर सकती हैं। इस तरीके से इकट्ठा कर लें और जो रुमाल का एक कोना ले लें और इस कोने को ऐसे लपेट कर एक गांठ लगा दें। तो इसमें ना ही धागा और ना ही रबड़ की ज़रूरत पड़ेगी, गांठ बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ये हमारी पोटली बन के तैयार हो गई है। तो चलिए इस पोटली को यूज़ कैसे करना है वो देख लेते हैं। तो चलिए चलते हैं किचन में। अब किचन में जो फ्रिज है ना उसे खोलेंगे और इसमें इसका यूज़ करेंगे। फ्रेंड, फ्रिज में हम खाने पीने की चीज़ें रखते हैं, सब्जियां, फ्रूट वगैरह भी रखते हैं, जिससे इसमें कभी-कभी बहुत ज़्यादा स्मेल हो जाता है और उस बैड स्मेल को ख़त्म करने के लिए हमें पूरा फ्रिज साफ़ करना पड़ता है। अगर आपके पास टाइम नहीं है फ्रिज को साफ़ करने के लिए या फिर आप सोच रही हैं कि कुछ दिनों बाद करती हूँ, तो आप क्या करें, उसके बैड स्मेल को ख़त्म करने के लिए चाय पत्ती और इलायची के इस पोटली को फ्रिज के अंदर रख दें रात भर के लिए। दो तीन पोटली और बना लें और कई जगह पर रख दें अगर ज़्यादा बैड स्मेल है तो। उसके बाद आप देखेंगे कि फ्रिज में का जो बैड स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगा सिर्फ रात भर में। या फिर आप वीक में एक बार इस पोटली को बना कर रखेंगे ना तो आपके फ्रिज में कभी भी बैड स्मेल नहीं होगा। और सुबह होने के बाद आप इस चाय पत्ती और इलायची को चाय बनाने में यूज़ कर सकती हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। यहाँ पे मैंने चीनी का डब्बा लिया है और शहद का। अगर आपके पास मिठाई से भरा हुआ डब्बा है तो आप उसे भी ले लें, गुड़ का डब्बा है तो उसे भी ले लें, क्योंकि जो चींटियाँ होती हैं ना वो सारे मिठाई यानी मिठास वाले चीज़ों में ही जाती हैं। तो ये जो डब्बे होते हैं इसके आगे पीछे वो घूमने लगती हैं और अंदर तक चली जाती हैं। और एक छोटी चींटी रहती है जिसमें से एक बैड स्मेल भी आता है। मेरे यहाँ उसे गिनौरी बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोला जाता है वो तो मुझे नहीं मालूम। तो चींटियों को भगाने के लिए हम लेंगे आधा नींबू का छिलका। यहाँ पर हमें छिलका ही लेना है। अब हम लेंगे एक कपूर की गोली और कपूर की गोली को क्रश करके इस छिलके के अंदर डाल देंगे। नींबू का रस निकालने के बाद थोड़ा बहुत रस इसके अंदर रह जाता है, बस उसका ही इस्तेमाल करना है। अगर बिल्कुल भी रस नहीं है तो आप इसमें कुछ बूंद पानी डाल दें। उसके बाद अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लें ताकि जो कपूर है वो इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए ऐसे। उसके बाद इस नींबू के छिलके को आप शहद के डब्बे के ऊपर इस तरीके से रब कर दें। नींबू का रस और कपूर इस पे लग जाएगा, उसकी वजह से चींटियाँ इसमें बिल्कुल भी नहीं जाएंगी। बस एक बार आप करके रखेंगी ना तो वो बिल्कुल भी यहाँ तक नहीं आएंगी। जब तक इसका असर रहेगा तब तक नहीं आएंगी, जब असर ख़त्म होगा ना तो वो रास्ता भी भूल जाएंगी तब तक। तो ये चींटियों के लिए बहुत ही बढ़िया नुस्खा है, आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। अगर मिठाई का डब्बा है तो उसमें भी आप इसे ट्राई कर सकती हैं। और जो छिलका है इसे फेंके नहीं, आप इसे उस जगह पर रख दें जहाँ पर आपके घर में मक्खी ज़्यादा आती हैं। उसके लिए भी ये बहुत ही बेस्ट तरीका है मक्खी भगाने का। तो ये हमने इसमें लगा दिया है, अब इसे ऐसे ही रख देंगे। जब इसकी क्लीनिंग करेंगी तो ये बहुत अच्छे से साफ़ भी हो जाता है। यहाँ पर मैंने नमक को निकाल लिया है, आधा नमक इसके अंदर रह गया है। तो अब इसे ऐसे ही रखेंगे ना तो नमक में मॉइस्चर आ जाएगा और नमक ख़राब हो जाएगा। चलिए इसको एकदम अच्छे से सील कर देते हैं। कोई रबर बैंड नहीं लगाएंगे, कोई क्लिप नहीं लगाएंगे, बस इसको एकदम अच्छे से सील करेंगे। तो उसके लिए आप इस तरीके से न्यूज़पेपर ले लें या फिर टिश्यू पेपर ले लें, बस ऐसे इसके ऊपर और नीचे इसे लगा देना है जहाँ से खुला है। उसके बाद टिश्यू पेपर के ऊपर हमें प्रेस को इस तरीके से चलाना है। प्रेस को अच्छे से गर्म कर लें ताकि गर्मी अंदर तक जाए, जिससे जो प्लास्टिक है वो चिपक जाए अच्छे से। तो जब इस तरीके से करेंगी ना तो टिश्यू पेपर के ऊपर ही करना है और फिर आप टिश्यू पेपर को हटा दें। उसके बाद आप देखेंगी कि जो खुला वाला पार्ट था वो अच्छे से सील हो जाता है। ये देखिए, मैं आपको पूरा ऐसे करके दिखा रही हूँ। देखिए बहुत अच्छे से बंद हो गया है। तो यहाँ पर मैंने नमक के पैकेट को बंद किया है। आप इस तरीके से कोई भी पैकेट को बंद कर सकती हैं जिसका आधा आप यूज़ कर चुकी हैं। अखरोट खाना हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है, मगर अखरोट जो होता है ना, इसे तोड़ना बहुत मुश्किल का काम लगता है। अगर अखरोट का हलवा बनाना हो तो ढेर सारे अखरोट को हमें तोड़ना पड़ता है, उसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है और ताकत भी लगता है। तो चलिए कम एनर्जी कम टाइम खर्च करके हम इसको तोड़ लेते हैं। उसके लिए आप कई चीज़ों का यूज़ कर सकती हैं। तो सबसे पहले हम नेल कटर का यूज़ करेंगे। नेल कटर के अंदर जो ये नाइफ़ वाला हिस्सा रहता है ना, उसे हमें लेना है। उसके बाद अखरोट में जान लेना है कि कहाँ से तोड़ना है। ये पीछे का हिस्सा था और ये आगे का हिस्सा है। यहाँ पर थोड़ा सा पॉइंट रहता है, तो ये आगे का हिस्सा है अखरोट के। और ये जो ब्लैक कलर की लाइन दिख रही है ना, मोटी सी, ये लाइन पीछे की साइड रहता है। तो बस इस लाइन के अंदर हमें इसको डालना है और थोड़ा सा ट्विस्ट करना है इस तरीके से। फिर आप देख सकती हैं कि अखरोट बहुत ही आसानी से टूट जाता है। तो इस तरीके से अगर तोड़ना हो तो एक दो किलो अखरोट तो आराम से हम तोड़ सकते हैं ना। तो देखिए कितना आसान है ना। और जो अखरोट है ना वो चूरा चूर भी नहीं होगा, मतलब एकदम खड़ा खड़ा ही निकलेगा बड़े टुकड़ों में। तो ये भी बहुत ही बढ़िया तरीका है अखरोट तोड़ने का। ना ही किसी हैमर की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही ज़्यादा आपको ताकत लगाना है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है। तो अखरोट का हलवा बनाना है तो अखरोट को इस तरीके से तोड़ें, या फिर आप नेल कटर का यूज़ नहीं करना चाहती हैं या फिर नेल कटर नहीं है तो आप क्या करें, इस तरीके से चॉपर ले लें। चॉपर का जो ब्लेड है ना, उसकी सहायता से भी आप इसे इस तरीके से खोल सकती हैं, उससे भी ये आसानी से टूट जाता है। या फिर चाकू का भी इस्तेमाल कर सकती हैं जो सबके किचन में रहता है। तो इसमें से कौन सा तरीका आपको सबसे बेस्ट लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मगर अखरोट को ऐसे ही तोड़िएगा, आपके हाथ में भी नहीं लगेगा। चाकू, कैंची, पिलर, ये जो टूल है ना, ये हमारे किचन का सबसे ख़ास हिस्सा है। इसके बगैर तो किचन में काम ही नहीं होगा। मगर इसको हम यूज़ तो रोज़ करते हैं, कई बार करते हैं। उसके बाद होता ये है कि जो इसका धार है ना वो कम हो जाता है, और जब धार कम होता है तो ये काम करना भी कम कर देता है, यानी अच्छे से वर्क नहीं करता है। तो इसका धार तेज़ करने के लिए हमें बाहर लेके जाना पड़ता है। कभी-कभी हमारे पास टाइम नहीं रहता है, कभी हम भूल जाते हैं, तो घर में ही इसके धार को आप तेज़ कर सकती हैं। उसके लिए आपको लेना है लोहे की कढ़ाई। आजकल आयरन के बर्तन को ज़्यादा लोग ख़रीद रहे हैं, यूज़ भी कर रहे हैं। तो अगर आपके घर में भी लोहे की कढ़ाई है तो आप उसका ज़रूर से यूज़ कर लें इसके लिए। बस कढ़ाई के जो ये किनारे का पार्ट है ना, बस यहीं पर हमें इसका इस्तेमाल करना है। तो कढ़ाई लेना है और नाइफ़ लेना है, और नाइफ़ को आपको तेज़ करना है इस तरीके से कढ़ाई के ऊपर ऐसे। अगर आपका जो नाइफ़ है ज़्यादा ख़राब हो गया है, मोटा हो गया है उसका धार, तो आप इसे थोड़ा सा गर्म कर दें, उससे और जल्दी और बढ़िया से धार आ जाता है। बस इस तरीके से दोनों साइड से पलट कर आप इसे ऐसे तेज़ कर लें। यकीन मानिए फ्रेंड, बहुत ही बढ़िया से हो जाता है। तो लोहे के कढ़ाई में सिर्फ सब्जी ही नहीं बनेगी, इस तरीके से इन सब चीज़ों का धार भी आप तेज़ कर सकती हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक बर्तन हमारे सिर्फ एक काम के लिए ही काम आए, उसे हम और भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, बस उसके लिए थोड़ा सा हमें सोचना पड़ता है। तो देखिए पहले से इसका धार तेज़ हो गया है। अब सेम तरीके से कैंची की धार को भी तेज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड इससे आपका टाइम भी बचेगा और थोड़ा सा पैसा भी बच जाएगा अगर घर में इस तरीके से आप इसकी धार को तेज़ कर सकती हैं तो। इससे ना ही आपका चाकू कैंची ख़राब होगा और ना ही कढ़ाई ख़राब होता है, यानी फ्री में आपका काम हो जाएगा। तो फ्रेंड उम्मीद करती हूँ आज के वीडियो के थ्रू आपके किचन और घर का काम काफ़ी हद तक आसान हो जाएगा। इन सारे टिप्स में से कौन सा टिप आपको ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।